पस्टिन मंगाल के राजपाल, सीवी आनन्द बोजी, मंद्री मंडल के मेरे सयोगी, सांतनु ठाकोजी, बंगाल विदान्जपामे नेता विपक्ष, स्विवेंद वदिकारी जी, संसत में मेरे साथी, जगनात सरकार जी, राज़ सरकार के मंत्री महदाई, अन्य महानुफाओ, देवी और सज़रों, आज पस्टिन मंगाल के, पस्टिन मंगाल को विख्षित राजपालने की दिशा में, हम एक और कदम उठा रहे हैं, अभी कल ही मैं, आरामभाग में, बंगाल की सिवा के लिए उपस्तित था, वहां से मैंने कली साथ हजार करोड रुपिये, सेवन थाउजन करोड रुपीज, इसकी विकास पर योजनाओं का लोकारपन और सिलान न्यास किया, इनमें रेलवे, पोर्ट, पैट्रोलियम से जुड़ी, कई बड़ी उजनाई सी, और आज एक बार फिर, मुझे करीब 15,000 करोड रुपिये, 15,000 करोड रुपीज, उसके विकास कारियों के लोकारपन और सिलान न्यास का सोभाएगे मेरा है, बिजली, सड़क, रेल की बहतर सुविदाएं, बंगाल के मेरे फाई बहनों के जीवन को भी आसान बढ़ाएगी, इन विकास कारियों से पर्चिम बंगाल के आर्थी विकास को गती मिलेगी, इनसे युवाओं के लिए रोजगार के नए अवसर भी प्याता होंगे, इस अवसर प्रफधाई देता हूँ, शुब कामनाई देता हूँ, साथ यो आर्थूनिक दोर में विकास की गाणी को रफ्तार देने के लिए, बिजली बहुत बड़ी ज़र्वत होती है, किसी भी राज के इन्रस्टी हो, आर्थूनिक रेल सुविदायों हो, या आर्थूनिक टेक्नोंजी से जुड़ी हमारी रोजमारा की जिन्दगी हो, बिजली की किल्लत में कोई भी राज, कोई भी देश विकास नहीं कर सकता, इसलिए हमारा प्रयास है, कि पस्जिम मंदार, अपनी वर्तमान और भविशे की बिजली जरुवतों को लेकर, आत्म निर फर बढ़ें, आज दामोदर घाटी निगम के तहट, रगुनाजपूर थर्बल पावर स्टेशन फेश टू, परियोजना का सिलान्यास इसी दिशा में एक बड़ा कदम है, इस परियोजना से राज में ग्यारा हजार करोड रुपे से ज़्यादा का निवेश आएगा, इससे राज़की उर्जा जिरोते भी पुरी होगी ही, आज पास के इक शित्रों में आर्फिक विकास को भी गती मिलेगी, आज इस थर्मर प्रांटे सिलान्यास के साथ ही मैंने मेजिया थर्मर पावर स्टेशन के एपजीरी सिस्टिम का उद्धाटन किया है, एपजीरी सिस्टिम परियावरण को लेकर भारत की गंबीरता का प्रतीक है, इसे इस इस इलाके में प्रदूशन को कम करने में बहुत बड़ी मदद मिलेगी, साथियों प्रस्चिम मंगाल हमारे देश के लिए, देश के के लाज्जों के लिए फूर्वी द्वार का काम करता है, पूर्व में इस द्वार से प्रगती की अपार संभावनाओं का प्रदेश हो सकता है, इसलिए हमारी सरकार प्रस्चिम मंगाल में रोड़ वेच, रेल वेच, एर वेच और वोटर वेच की आधुनी कनेकिविटी के लिए, काम कर रही है, आज भी मैंने फरका से राइगंज के बीच, नेशनल हाईवे ट्वैल का उद्गाटन किया है, एनेच बारा का उद्गाटन किया है, इसमें करीब दो हजार करोड रुपी है, तू थाउजन करोड रुपी खर्च किये गए हैं, इस हाईवे से बंगाल के लोगों के लिए यात्रा की रफ्तार बढ़ेगी, फरका से राइगन तक का जो पुरा सफर है, वो चार गंटे से घटकर आधा हो जाएगा, साथ ही इससे कालियाचक, सुजापूर, मालदार ताउन, आधी शहरी इलाकों में याता यात्री स्थिती भी सुद्रेगी, जब परिवहन की रफ्तार बढ़ेगी, तो आउटियों की गतिवीधियाँ भी तेज होगी, इसी इलाके के किसानों को भी फाइदा पहुचेगा, साथियों, इंफ्रास्ट्रक्चर के द्रस्टिकों से रे पच्चिम बंगाल के गव्रव शाली प्याद का हिस्सा है, लेकिन इतिहास की जो बड़त बंगाल को हासिल थी, आज हादी के बाद उसे सही दंग से आगे नहीं बढ़ाया गया, यही कारण है कि तमाम संभावनाओं के बावजुद बंगाल पीछे चुटा गया, पीछले दस वरसों में हमने उस खाई को पाटने के लिए यहां के रेल इंफ्रास्ट्रक्चर पर बहुत जोड़ दिया है, आज हमारी सरकार बंगाल के रेल इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए पहले के मिकाबले दो गुने से भी जान्दा रुपए खर्च कर रही है, आज भी मैं यहां एक साथ भारत सरकार की चार चार रेल परियोजनाओं को बंगाल को समर्पित कर रहा हूँ, कि इस सभी विकास कारिय आधुनिक और विक्सित बंगाल के हमारे सप्रों को पूरा करने में अहम भूमिका निभाएंगे, मैं इस समारों में और अधिक आपका समय लेना नहीं चाहता हूँ, क्योंकि बाहार दस मिर्ट की दूरी पर ही विशाल मात्रा में बंगाल की जनता जनार्ण इस कारकम में सरीव होने के लिए बैठी हुई है, वो मेरा इंतजार कर रही है, और मैं भी वहाँ खुले मन से जम करके बहुत कुछ कहना भी चाहता हूँ, और इसलिए अच्छा होगा कि मैं साही बाते वहीं पर बताऊँ, यहां के लिए बत इतना काफी है, एक बार फिर आप सभी को इन परियोजनाओं के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, धन्यवाजी, परिणे लिए आप धन्यवाजद कराषे दो वह पर लिए. झाल झाल